हेलो फ्रेंड्स, मैं Vikas India Waals Tech Solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज दिखाने जा रहा हूँ गूगल एडसेंस। गूगल एडसेंस का जो हम लोग ऐड वगैरह चलाते हैं तो गूगल ऐड पिन कैसे चलाना है दोस्तों। बहुत लोग क्या है, समस्या आता है कि सबसे पहले हम लोग को जस्ट डायल, जस्ट डायल क्या करता है ना, सेम प्लेटफॉर्म पे वो गूगल ऐड चलाता है, ठीक है। फॉर एक लाइक एग्जांपल कुछ भी इस टाइप का आपका रिलेटेड गूगल ऐड जो हम लोग क्या है ना, सर्विस कैंपेन लेते हैं या सेल्स का कैंपेन लेते हैं, उससे एक बजट एक तय करता है, अमाउंट तय करता है हम लोग से, या जितने भी बिजनेसमैन हैं सभी लोग से तय करते हैं। और तय करने के बाद वो क्या करता है, गूगल एडसेंस में अपना एक एसईओ रैंक कराता है। तो दोस्तों सेम ऐसा ही हम लोग क्या है ना, गूगल एडसेंस में स्वयं अपने फंड लगा करके एड बजट लगा सकते हैं दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग इस टाइप का गूगल का एडसेंस का ओपनिंग कैसे करना है या कैसे हम लोग एडसेंस करते हैं, ठीक है, या एडवर्ड कैसे लगाते हैं, तो आप वन बाय वन देख सकते हैं दोस्तों। तो ये अभी हमने गैट्स में गया, Google Ads में देखिए ये ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद न्यू कैंपेन में गया दोस्तों। इसमें न्यू कैंपेन में क्या करना है, आप अपनी आईडी क्रिएट करेंगे। आईडी क्रिएट करने से क्या बेनिफिट हो सकता है, जब आईडी क्रिएट होगा, ठीक है, तो अकाउंट सबसे ईमेल आईडी वेरीफाई करेगा। ईमेल आईडी से पहले कैंपेन में जाना, ईमेल आईडी करना है। ईमेल आईडी से जैसे देखिए हम लोग सेम प्रोसेस कर रहे हैं, तो साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद अपना एडसेंस देखना है, या न्यू क्रिएशन के लिए यदि ऑप्शन आता है तो आप न्यू क्रिएट कर सकते हैं, नया क्रिएट कर लीजिए दोस्तों। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, न्यू क्रिएट कर रहे हैं। न्यू क्रिएट करने के दौरान में आप देख सकते हैं, देखिए मैं अभी क्रिएट कर रहा हूँ, मैं अपनी कंपनी का नाम डालूँगा। फॉर एग्जांपल देखिए आप अपनी कंपनी का नाम डालेंगे, जैसे एग्जांपल मैं अपनी कंपनी का नाम रख रहा हूँ एम एस इंडिया वॉल्स, देखिए M by S slash India Waals, W double A L S Waals Tech Solution, ठीक है। और मैंने अभी दिखाया तो इसमें वेबसाइट का डिटेल्स मांग रहा है। अभी सबसे पहले क्या है, वेबसाइट का डिटेल्स अभी हम लोग निकालेंगे। अब उसने वेबसाइट का, वेबसाइट का जो डिटेल्स है उन्होंने डिमांड किया है, तो अभी वेबसाइट कैसे निकालेंगे, उसका लिंक मैं कैसे निकालूंगा, ठीक है, अभी दिखा रहा हूँ मैं दोस्तों। तो अपना आपको पता होगा कि वेबसाइट का क्या लिंक है। और देखिए अभी मैं क्या किया हूँ, अपनी कंपनी का नाम डाल, डिटेल डाला हूँ, ठीक है, इंडिया वॉल्स टेक सॉल्यूशन, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने डोमेन जो लिया है, डोमेन आईडी जो लिया है वो किस नाम से लिया है, इंडिया वॉल्स डॉट कॉम के नाम से। तभी मैं इंडिया वॉल्स डॉट कॉम से मैं ओपन किया हूँ, बट स्पेलिंग देखिए मिस्टेक है, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक इंडिया का W double W A double L S है, तो ये दूसरा का लिंक ओपन हुआ है, दूसरे के मैंने, तो मैं अपना इंडिया वॉल्स का भी ओपन करूँगा।
जैसे फॉर एग्जांपल देखिए नीचे में दिख रहा है मेरा लोगो, ठीक है, और लोगो के साथ ये इंडिया वॉल्स, तो ये अपना इस टाइप का वेबसाइट मेरा ओपन हो गया, M S India Waals Tech Solution का। अब यहाँ से दिखाएंगे, मैं शेयर करूँगा लिंक, जैसे मैं लिंक शेयर किया हूँ, अब ये लिंक शेयर करेंगे। देखिए दोस्तों, जब लिंक शेयर करेंगे ना तो वो अपना ईमेल, जो अपना गूगल एडसेंस का जो ये अपना वेबसाइट का लिंक है वो लिंक ओपन हो जाएगा। तो ये लिंक को मैंने को एडसेंस में लगाना है, तो मैंने ये लिंक को एडसेंस में पेस्ट किया, ठीक है। अब क्या है, किस चीज़ का आपको एडवर्ड लगाना है, जैसे मान लीजिए गूगल, आप यदि यूट्यूब का करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब कर सकते हैं, ठीक है। मेरे को यूट्यूब का नहीं, यूट्यूब का नहीं करना, मुझे बिजनेस अकाउंट बनाना है। तो बिजनेस अकाउंट में अभी क्या है ना, आपको अपना जितना गूगल माई बिजनेस में जो आपने प्रोफाइल असाइन किया है, तो गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल में जो आपने असाइन किया है वो असाइन जो है उसका लिंक, गूगल माई बिजनेस का लिंक इसमें इंसर्ट करना है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये गूगल माई बिजनेस का लिंक इसमें इंसर्ट करेंगे हम लोग। तो first of all देखिए पहले नंबर, नंबर जो है नंबर डालना है और पहले इन, बिजनेस का फ़ोन नंबर सेलेक्ट करना है। अपने नंबर डाला है, फिर इसके बाद इंडिया सेलेक्ट करके अपना नंबर डाल दिए हैं। डालने के बाद फिर इसको देखिए ये दे रहा है, देखिए ऑप्शन दे रहा है दोस्तों यूट्यूब का, गूगल माई बिजनेस का और फ़ोन नंबर का। डायरेक्ट फ़ोन नंबर भी कर सकते हैं। तो हमने फ़ोन नंबर नहीं किया है, मैंने गूगल माई बिजनेस को प्रोफाइल को, क्योंकि हमने अभी वहाँ लिंक करके रखा हुआ गूगल माई बिजनेस लिंक को, तो इसको पहले गूगल माई बिजनेस का जितना भी जो लिंक है, अब लिंक कैसे निकालेंगे दोस्तों गूगल माई बिजनेस का, तो आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप हमारे चैनल पे कि मैं आपको वन बाय वन आप कंटेंट में देखिएगा मैं कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा कि गूगल माई बिजनेस का लिंक कैसे आपको निकालना है। तो देखिए मैं अभी जाऊंगा, सीधा मैं गया गूगल पे, गूगल पे मैं गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल पे जाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं दोस्तों मैंने गया। अभी फिर इसको हटाएंगे, इसको हटाने के बाद मैं अपने डायरेक्ट कंपनी का ओपन करूंगा, ठीक है। आप कंपनी का, ये मेरी कंपनी प्रोफाइल है दोस्तों, देख सकते हैं एड्रेस वड्रेस सब कुछ है, हम देख सकते हैं। नहीं शो कर रहा है गूगल माई लिंक नहीं शो कर रहा है, लेकिन दोस्तों मैं अभी दिखाऊंगा, आप स्टेप बाय स्टेप में देखिएगा। कंटिन्यू डेटे अब गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल में मैंने किया, वहाँ देखा गूगल में नहीं शो किया लिंक, लेकिन अभी मैं यहाँ से दिखाऊंगा आपको कि कैसे गूगल माई बिजनेस का लिंक ओपन कर सकते हैं। तो मैं अभी कंपनी सेलेक्ट करूँगा, कंपनी सेलेक्ट किया, ठीक है। कंपनी सेलेक्ट करने के बाद फिर गूगल माई बिजनेस में जाऊँगा, देखिए हमारा ईमेल आईडी दूसरे लॉगिन से है, इसलिए मैं उसको दिखा रहा हूँ। अभी ये आ गया और इस टाइप का मेरे को दिखा रहा है गेट वेरीफाइड का। गेट वेरीफाइड की वजह से जो अभी क्या है कि गूगल जो न्यू ऐसी किया है, मतलब समझ लीजिए वीडियो से, और जितने भी गूगल माई बिजनेस है उसको अप्रूव करने के लिए जो ऑप्शन दिया है, इसकी वजह से अभी गेट वेरीफाई करना है दोस्तों। तो अभी मैं आपको दिखा हूँ। अभी ये इसका लिंक ओपन ऊपर हो चुका है। देखिए ऊपर में लिखा हुआ M S India Waals Tech Solution. अब ये लिंक जो है ऊपर में थ्री डॉट है, थ्री डॉट वाले जो लाइन है उस पर क्लिक करना है, उसको शेयर करना है दोस्तों, या उसको हम लोग को कॉपी करना है। जैसे अभी कॉपी लिंक शो कर रहा है, देखिए तो मैं कॉपी लिंक शो करूँगा। कॉपी लिंक करने के बाद फिर आप इसको अपलोड कर सकते हैं दोस्तों, या पेस्ट कर सकते हैं। तो पेस्ट करने के बाद नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको आदि गेट वेरीफाइड है दोस्तों तो गेट आपको ओपन हो जाएगा। नहीं वेरीफाई है तो ये चैलेंज आ सकता है दोस्तों आपको। तो सबसे पहले आपको वेरिफिकेशन करना है, तभी गूगल माई बिजनेस का लिंक उसमें अपलोड होगा या प्रोसेस होगा दोस्तों। यदि वेरीफाई नहीं है तो आपका लिंक नहीं ओपन हो सकता है या नहीं नेक्स्ट का ऑप्शन दे सकता है। तो मैं अभी आपको प्रोसेस भी दिखाया कि हाँ हमारा ही लिंक है या नहीं है, ये देखने के लिए आपको वहाँ देखिएगा लिंक में कंपनी का नेम शो करेगा, या जिसने जिस नेम से आपने बनाया अकाउंट या कंपनी बनाया है उसका बिजनेस प्रोफाइल में जो आपका लिंक है उसमें कंपनी का लिंक वो शो करता है दोस्तों। तभी हमारा देखिए India Waals Tech Solution का अपना शो कर रहा है दोस्तों। तो उस टाइप का आपको कहीं लिंक बनाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं यदि इश्यूज आता है तो। थैंक यू दोस्तों, मैं विकास, थैंक यू. सब्सक्राइब करें दोस्तों, लाइक करें, कमेंट करें दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में।